कान में दर्द बहुत तकलीफदेह होता है। कान में दर्द कई कारणों से हो सकता है। किसी इन्फेक्शन, बदलते मौसम या कान में मैल जमने की वजह से कान में दर्द हो सकता है। कभी कभी कान में पानी चले जाने के कारण भी कान में दर्द होने लगता है। कान में दर्द होने पर अक्सर लोग दवाइयों और ईयर ड्रॉप्स का इस्तेमाल करते हैं। हालांकि कान दर्द से छुटकारा पाने के लिए आप घरेलू नुस्खों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन इन घरेलू नुस्खों का इस्तेमाल तभी करें अगर आपके कान दर्द का स्तर सामान्य है। अगर आपके कान में बहुत ज़्यादा दर्द है तो डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। आज हम आपको कान दर्द से निजात पाने के कुछ घरेलू नुस्खे बताने जा रहे हैं। लहसुन। कान के दर्द से छुटकारा पाने के लिए आप लहसुन का इस्तेमाल कर सकते हैं। दरअसल लहसुन में एंटीबैक्टीरियल गुण मौजूद होते हैं जो संक्रमण को दूर करने में मदद कर सकते हैं। इसके लिए कच्चे लहसुन की पाँच माइनस छह कलियों को सरसों के तेल में डालकर गर्म कर लें। जब लहसुन पूरी तरह जल जाए तो गैस बंद कर दें और इसे छान लें। तेल ठंडा होने के बाद एक से दो बूंद कान में डालें। Tea tree oil. यदि संक्रमण या किसी अन्य कारण से कान में दर्द है तो आप टी ट्री ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए चार से पाँच बूंद तिल के तेल में दो से चार बूंद टी ट्री ऑयल की मिलाकर गर्म कर लें। जब तेल ठंडा हो जाए तो दो तीन बूंद कान में डालें। कान की सिंकाई। कान के दर्द से छुटकारा पाने के लिए आप कान की सिंकाई भी कर सकते हैं। इसके लिए आइस पैक या हॉट पैड से कान की सिकाई करें। अगर हीट पैड ना हो तो एक तौलिए को गर्म पानी में डालकर निचोड़ लें। अभी से अपने कान के आसपास की सिंकाई करें। Apple cider vinegar. आप कान के दर्द को दूर करने के लिए एप्पल साइडर विनेगर यानी सेब के सिरके का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके लिए एप्पल साइडर विनेगर को हल्का सा गर्म कर लें। अब एक या दो बूंद कान में डालकर बिस्तर पर लेट जाएं। ऐसा करने से आपको कान के दर्द से जल्द आराम मिलेगा। सरसों का तेल। कान दर्द की समस्या में सरसों का तेल बहुत फायदेमंद माना जाता है। अगर आप भी कान के दर्द से परेशान हैं तो सरसों के तेल का यह नुस्खा जरूर ट्राई करें। इसके लिए सरसों के तेल को हल्का गर्म कर लें और एक दो बूंद कान में डालकर लेट जाएं। ऐसा करने से आपको कान के दर्द से जल्द आराम मिलेगा। Olive oil. यदि किसी वजह से कान में दर्द हो रहा है तो आप ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए ऑलिव ऑयल को हल्का गर्म कर लें। जब तेल ठंडा हो जाए तो इसकी दो से तीन बूंदें कान में डालें। अदरक। कान के दर्द से छुटकारा पाने के लिए आप अदरक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अदरक में एंटी इन्फ्लामेटरी गुण पाए जाते हैं जो कान के दर्द को कम करने में मदद करते हैं। इसके लिए सरसों के तेल में थोड़ा सा अदरक कद्दूकस करके डालें और गर्म कर लें। इसके बाद तेल को छान लें। जब तेल थोड़ा ठंडा हो जाए तो इसकी दो से तीन बूंदें कान में डालें।
इस वीडियो के सुझाव सामान्य जानकारी के लिए हैं। इन सुझावों और जानकारी को किसी डॉक्टर या मेडिकल प्रोफेशनल की सलाह के तौर पर न लें। किसी भी बीमारी के लक्षणों की स्थिति में डॉक्टर की सलाह।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।